बच्चों की कब ज़रूरत होती है बच्चों को पैसे की? जब वो हायर स्टडी के लिए जाते हैं, यानी 18 साल के बाद उनको पैसे की ज़रूरत होती है। वो रहने वाली है 20 लाख के अराउंड। आपका जो टोटल प्रीमियम जाएगा 25 साल में वो साढ़े सात लाख के अराउंड जाने वाला है। लेकिन अगर वही हम टोटल रिटर्न की बात करें, आपके पास 48 लाख रुपए मिलने वाला है। नमस्कार मित्रों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे प्लान के बारे में जिससे कि आप अपने बच्चों का जो फ्यूचर है उसे सिक्योर कर सकते हैं। तो आइए इस प्लान को जानते हैं और देखते हैं इस प्लान में कैसे आपको पैसे मिलेंगे और क्या-क्या फीचर्स इसमें देखने को मिलने वाले हैं। तो यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक टेबल देखने को मिल जाएगा जिसमें कि आपको जो एज, उसकी ईयरली प्रीमियम, टोटल कितने चार्जेस हैं, गारंटेड एडिशंस कितने हैं और नॉर्मल कवरेज क्या है, एक्सीडेंटल कवरेज क्या है, कैश वैल्यू क्या रहने वाली है, तो वो सारी चीज़ें हम इसमें देखने वाले हैं। लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा, सरेंडर होगी कि नहीं होगी, तो वो सारी चीज़ें हम इसमें देखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ कि यहाँ जैसे कि आप यहाँ देखेंगे जो एज है वो 30 साल ली गई है और उसके बाद ये 25 साल का जो प्लान है वो लिया गया है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो 54 एज तक ये प्लान जो है वो चलने वाला है। वहीं अगर हम प्रीमियम की बात करें तो ईयरली बेसिस पे अगर हम प्रीमियम देखेंगे तो हमें तीस हज़ार रुपये सालाना इसमें पे करना रहेगा और इसमें कोई भी लिमिटेड प्रीमियम आपको देखने को नहीं मिलेगा। यानी कि अगर जैसे जो प्रीवियस प्लान्स होते हैं कुछ, उनमें क्या था, आपको कुछ टाइम तक पैसे देने थे और कुछ टाइम तक आपको नहीं पे करना था, लेकिन इसमें आपको रेगुलर प्रीमियम रहने वाला है। जितना भी आप इस प्लान में टर्म लेते हैं उतने ही साल आपको प्रीमियम पे करना होगा। 25 साल का इसमें हमने टर्म लिया है तो यहाँ पे आप देखेंगे तीस, तीस हज़ार है वो हर ईयर पे हो रहा है। यहाँ पे आपको कुछ चार्जेस देखने को मिल रहे होंगे, जैसे कि फर्स्ट ईयर में आपका सत्ताईस सौ है, दूसरे ईयर में दो, दो हज़ार है, फिर उन्नीस सौ, फिर उन्नीस सौ, ऐसे करके ये घटता और बढ़ता जा रहा है। तो ये क्या चार्जेस है इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आपको गारंटेड एडिशंस मिल रहे हैं, यानी 900, 1800 हर पाँच साल बाद इसमें आपको गारंटेड एडिशन मिलने वाला है, जिससे कि जो आपका प्लान की वैल्यू है वो बढ़ जाएगी, यानी कि जो आपका रिटर्न है वो बढ़ जाएगा। इस ये कौन सा प्लान है और किस में इन्वेस्ट करना है उसके बारे में हम आगे जानेंगे। एक जो शेयर होता है उसकी वैल्यू की क्या वैल्यू होगी, उसका मतलब होता है एनएवी। तो यहाँ पे जो एक शेयर की वैल्यू है वो दस है, तो इसी तरह से ये हर साल बढ़ती रहने वाली है। तो वो कितनी रहेगी, कैसे रहेगी, वो सारे हम आगे जानेंगे। ये जो बीमा है इसमें जो आपको नॉर्मल कवरेज मिलने वाला है वो तीन लाख का मिलने वाला है और जो एक्सीडेंटल कवरेज है वो आपको छः लाख का मिलने वाला है। वहीं अगर हम मैक्स पार्शियल विड्रॉल की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच साल का इसमें आपको लॉक इन पीरियड मिल जाएगा और उसके बाद आप इसको कभी भी अपने जो पैसे हैं वो निकाल सकते हैं। अब हम देखते हैं इसमें बच्चे के लिए कैसे ये वर्क करने वाला है। मान लेते हैं हमने इसको 25 साल का लिया है ये प्लान। अब बच्चों की कब ज़रूरत होती है बच्चों को पैसे की? जब वो हायर स्टडी के लिए जाते हैं, यानी 18 साल के बाद उनको पैसे की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि अगर हम जब बच्चा है वो 18 साल का कब होएगा, यानी कि जब उसके फादर की एज हो जाएगी सैंतीस साल, तो उस ईयर्स में देखेंगे तो आपके पास जो टोटल अमाउंट रहने वाली है वो रहने वाली है 20 लाख के अराउंड। तो अब इसमें से आप पार्शियल विड्रॉल कर सकते हैं कुछ पैसा, यानी कि आप इससे हर साल कुछ ना कुछ पैसा विड्रॉल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं, आप देख रहे हैं पाँच लाख बहत्तर हज़ार तक इसमें आप पार्शियल विड्रॉल कर सकते हैं। यानी अगर आप यहाँ से एक लाख रुपये निकाल भी लेंगे अपने बच्चे के एडमिशन्स के लिए तो भी यहाँ पे कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन यहाँ पे जो आपका प्रीमियम है वो रेगुलर जाएगा जाएगा। ये वहीं यहाँ पे आप देखेंगे नेक्स्ट ईयर भी आप एक लाख निकाल सकते हैं यहाँ पर, फिर उससे अगले साल थोड़ा सा और आपको ज़रूरत है तो आप उससे ज़्यादा निकाल सकते हैं। फिर ऐसे करके यहाँ पे आप जितनी भी आपको रिक्वायरमेंट है उतने पैसे आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। और उसके बावजूद जो आपका बीमा है वो भी चल रहा है, जो आपका एक्सीडेंटल कवरेज है वो भी बढ़ रखा है, और आपकी जो रिक्वायरमेंट्स है, बच्चे की स्टडी है, उसमें पैसा लगाना है वो भी आपकी यहाँ पे पूरी हो रही है। और लास्ट में जब वो 25 साल का हो जाएगा बच्चा, तो उसकी मैरिज के लिए भी आपके पास 30 से 40 लाख तक का आराम से अमाउंट बचने वाला है। 30 से 40 लाख कैसे? जो हम ये प्रीमियम रेगुलर प्रीमियम पे, पे करते रहेंगे उसके अकॉर्डिंगली 30 से 40 लाख का ये यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। जो ये प्लान है मैं LIC की तरफ से लॉन्च किया गया था, लेकिन जो अभी के जो इसके रिटर्न चल रहे हैं तो उसकी वो मैं बात करूँ तो इसके अभी 22 से 23 परसेंट का ये रिटर्न दे रहा है। अब ये प्लान कौन सा है और क्या-क्या इसमें बेनिफिट मिलने वाला है उसके बारे में हम देखेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका जो टोटल प्रीमियम जाएगा 25 साल में वो साढ़े सात लाख के अराउंड जाने वाला है। लेकिन अगर वही हम टोटल रिटर्न की बात करें तो सारी चीज़ें कम ज़्यादा करके भी आपके पास 48 लाख रुपए मिलने वाला है। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 50 लाख दिया हुआ है, लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ इसमें मैंने कुछ पैसे रिड्यूस करे हैं जो हमने पीछे पैसे विड्रॉल करे थे 18 साल से, उसका जो इंटरेस्ट है वो मैंने इसमें माइनस कर लिया है। तो उसकी उसकी जो दो ढाई लाख रुपए वो मैंने इसमें से माइनस करा है, तो उसकी वजह से यहाँ पे आपको जो डिफरेंस है वो देखने को मिल रहा है। अब वहीं अगर हम बात करें इसके प्रीमियम की, तो अगर कोई मंथली प्रीमियम इसमें देना चाह रहा है तो उसको पच्चीस सौ रुपये मंथली देना होगा। वहीं अगर हम तीन महीने की बात करें तो उसमें उसको पचहत्तर सौ देना होगा। वहीं अगर वो छः महीने की इकट्ठे किस्त देना चाह रहा है तो उसको पंद्रह हज़ार रुपये पे करना होगा। वहीं अगर वो ईयरली पे करता है तो जैसे हमने पहले बताया कि उसमें उसको तीस हज़ार रुपये देना होगा। यहाँ पे आपको ये एक अच्छी बात देखने को मिल जाएगी, यहाँ पे आपको कोई भी इन जीएसटी नहीं पे करना रहेगा। ये जो प्लान लिया गया था वो मिस्टर राज के लिए लिया गया था, जिनकी एज तीस साल है और उनकी जो बच्चे की उम्र है वो एक साल है। आप अपने अकॉर्डिंगली ये प्लान ले सकते हैं कि आपको कितने टाइम का चाहिए और आप इसमें कितना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कितनी किस्त देना चाह रहे हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करने वाला है। अब इसकी कुछ फीचर्स की बात कर लेते हैं कि ये प्लान कैसे वर्क करता है। तो उसमें सबसे पहले ये देखेंगे कि जो मिस्टर राज थे उसमें एनुअल प्रीमियम पे कर रहे थे तीस हज़ार रुपये, वो पच्चीस साल के लिए इसमें पे कर रहे थे। इसमें आपको दो ऑप्शंस देखने को मिल जाती है इस प्लान में। पहली है फ्लेक्सी ग्रोथ फंड, जिसमें कि निफ्टी फिफ्टी हंड्रेड में आपका पैसा जो है वो इन्वेस्ट हो रहा होता है। वहीं अगर हम सेकंड ऑप्शन की बात करें तो उसमें आपका फ्लेक्सी स्मार्ट ग्रोथ फंड है, जिसमें कि निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स में आपका इन्वेस्ट हो रहा होता है। अगर वहीं अगर हम इसमें बात करें कि कितना हमें सम अश्योर्ड वगैरह मिलता है, तो उसमें क्या रहता है कि जितने भी आपके प्रीमियम रहेगा ईयरली बेसिस पे उसका दस गुना रहने वाला होता है। आपके पास दो ऑप्शंस होती हैं, या आप तो आप सात गुना ले सकते हो या तो आप दस गुना ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने दस गुना लिया हुआ था, तो उसके अकॉर्डिंगली ये तीन लाख हो गया है। तीस हज़ार हमारा प्रीमियम था और तीन लाख हमारा सम अश्योर्ड है। इस जो ये जो पॉलिसी है इसमें आपको पाँच साल का लॉक इन पीरियड देखने को मिलने वाला है। उसके बाद ही आप पैसा निकाल सकते हैं या सरेंडर कर सकते हैं। अप्रोक्सीमेट जो इसमें रेट ऑफ इंटरेस्ट लिया गया है वो एनएवी ग्रोथ का जो 14 परसेंट के हिसाब से दिखाया गया है। हो सकता है इसमें आपको 12 परसेंट मिले, हो सकता है इसमें 22 परसेंट मिले। अभी की अगर रिसेंटली की बात करें तो जैसे मैंने आपको पहले बताया था, इसमें अभी 22 परसेंट का ये प्लान रिटर्न दे रहा है। और इसमें एक और अच्छी बात है कि अगर आप किसी और म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो वहाँ पे आपको टैक्स पे करना पड़ेगा, लेकिन आप अगर इस प्लान को लेते हैं तो इसमें आपको टैक्स पे करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। इसमें आपका जो भी टैक्स कटता है वो आप अंडर टेन टेन डी के तहत इसको एग्जेम्प्ट करा सकते हैं। अब प्लान के फीचर्स देख लेते हैं कि कौन-कौन ले सकता है और कितने का ले सकता है ये प्लान। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, ये LIC का ये प्लान है जिसमें इंडेक्स प्लस लिया गया है, रेगुलर प्रीमियम है, ये यूनिट लिंक प्लान है ये, जिसमें कि आपको इंश्योरेंस के साथ इन्वेस्टमेंट ग्रोथ भी देखने को मिल जाती है। वहीं अगर हम प्रीमियम मोड की बात करें तो इसमें आपको मंथली, ईयरली, क्वार्टरली चारों ही ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं, जबकि जो आपका म्यूचुअल फंड है उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ मंथली ही देखने को मिलता है। अगर पेमेंट टर्म की बात करें तो इसमें आपको 10 से लेके 25 साल तक का टर्म देखने को मिल जाएगा, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप 25 साल तक का इसमें टर्म लें, क्योंकि आप अपने अकॉर्डिंगली इस प्लान को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। लाइक मैंने 25 साल का टर्म ले लिया, आपको लगता है कि मैं सिर्फ 15 साल ही पे पेमेंट कर सकता हूँ, तो आप 15 साल के बाद इस प्लान को बंद कर सकते हैं और जो आपका पैसा है वो अपना पूरा विड्रॉल करा सकते हैं। इसमें कोई भी आपको माइनस चार्जेस नहीं लगने वाले हैं। और अगर मिनिमम एज एंट्री की बात करें तो 90 दिन बच्चे का कंप्लीट हो जाना चाहिए, उसके बाद वो बच्चा इस प्लान को ले सकता है। और वहीं अगर हम मैक्सिमम एज एंट्री की बात करें तो वो 60 साल है कि अगर कोई बूढ़े पर्सन है या बच्चे अपने माता पिता के लिए ये प्लान लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं, उनकी कम से कम मैक्सिमम एज साठ उम्र होनी चाहिए। अब इसमें जो मैक्सिमम कवरेज है, अब जैसे कि साठ साल का अगर कोई पर्सन लेता है तो उसके लिए पंद्रह साल या पच्चीस साल का प्लान रहेगा, है ना। सो उस केस में जो हमारा मैक्सिमम कवरेज रहने वाला है वो रहने वाला है सात टाइम्स। जैसे मैंने आपको बताया था कि दो ऑप्शंस मिलते हैं, एक सेवन टाइम एनुअल प्रीमियम होता है कवर और एक होता है आपका टेन टाइम्स। तो जो सेवन टाइम्स वाला है वो आप एट्टी फाइव ईयर्स तक के लिए ले सकते हैं, और अगर कोई टेन टाइम्स लेना चाहता है तो जो उसकी मेच्योरिटी एज है वो सेवेंटी फाइव ईयर्स ही होनी चाहिए, उससे ज़्यादा की उम्र में नहीं ले सकते। वहीं अगर हम मिनिमम सम अश्योर्ड की बात करें तो जैसे मैंने आपको बताया कि एनुअलाइज प्रीमियम तीस हज़ार अगर पंद्रह साल के लिए ले रहा है और अगर उससे कम ले रहा है यानी पंद्रह साल से कम ले रहा है तो उसके लिए एनुअलाइज प्रीमियम हो जाएगा फोर्टी एट थाउजेंड, यानी कि जो किस्त है वो आपकी बढ़ जाएगी। अगर वही मैक्सिमम सम अश्योर्ड की बात करें तो कोई भी लिमिट नहीं है, आप जितना मर्जी इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। राइडर्स इसमें अवेलेबल रहेंगे एक्सीडेंटल बेनिफिट का, बट जो इसमें accidental death and disability benefit था वो इसमें नहीं मिलने वाला आपको राइडर। जो सरेंडर वैल्यू है वो रहने वाली है, जो फंड रहेगा आपका वही आपका सरेंडर वैल्यू रहेगा। और अगर हम डेथ की बात करें तो बिफोर कमेंसमेंट रिस्क जो साल रहेंगे वो रहेंगे इक्वल टू जो भी आपका फंड रहेगा वो रहेगा, और after commencement of risk higher basic sum assured या जो भी रहेगा वो आपको ज़्यादा दे दिया जाएगा, जो भी आपने पार्शियल विड्रॉल करा हुआ उसको माइनस करके ही दिया जाएगा। वहीं अगर हम सर्वाइवल की बात करें तो unit fund value paid to the policy holder, जो भी आपकी उस वक्त जितने भी साल तक आप लेते हो इस प्लान को उस समय तक जो भी यूनिट की वैल्यू रहेगी उससे मल्टीप्लाई करके आपको जो आपके जितने भी यूनिट्स होंगे वो आपको दे दिए जाएंगे। यानी कि जैसे अभी का आपने लिया एक लाख यूनिट्स लिए हैं दस रुपये के हिसाब से, है ना, तो अब पंद्रह साल बाद हो सकता है उसकी वैल्यू बीस बीस रुपये हो या तीस रुपये हो या चालीस रुपये हो या सौ रुपये हो, तो उसके अकॉर्डिंगली आपका जो कैलकुलेशन है वो करके दे दिया जाएगा। लोन इसमें अवेलेबल नहीं रहने वाला है क्योंकि ये एक, में आपको पार्शियल विड्रॉल देखने को मिल जाता है कि अगर आपको बीच में पैसे की ज़रूरत पड़ती है तो आप बीच में भी पैसा निकाल सकते हैं। तो इस वजह से इसमें जो लोन की फैसिलिटी है वो आपको नहीं देखने को मिलेगी इसमें। हाँ, ये हो सकता है कि जो आपका इनकम टैक्स बेनिफिट है वो आपको इसमें देखने को मिल जाएगा, लेकिन वो भी सिर्फ टेन टाइम्स वाले जिस जो आपका एनुअलाइज प्रीमियम है उसका जो टेन टाइम्स है उसी फंक्शन में आपको ये चीज़ देखने को मिलने वाली है।
ये प्लान मित्रों आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप इसकी पूरी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो हमारे best L I C plan dot in पे जाके आपको ये प्लान की सारी डिटेल्स मिल जाएगी। आप नीचे से नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक करके यहाँ से अपना जो डाउनलोड है वो कर सकते हैं आप प्रेजेंटेशन अपने लिए। और अगर आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो हमारे इंस्टाग्राम पे आप मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको वहाँ जवाब ज़रूर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।